हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, IGNOU ने आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ जारी की है। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि IGNOU ने आपके लिए कौन सी गुड न्यूज़ जारी की है। तो दोस्तों जब आप IGNOU के Exam Form में आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा the students whose June 2022 term end exam result is not declared yet may fill up the said course without paying the examination fee and late fee by 25th November 2022। तो इसका मतलब ये है, अगर आपने दिसंबर 2022 का Exam Form नहीं भरा है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका जून 2022 का एग्ज़ाम हुआ था और उस एग्ज़ाम में किसी भी पेपर का अभी रिजल्ट नहीं आया है, यानी कि आपने पेपर दिया था पर उसका रिजल्ट अभी पेंडिंग में है। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आपने जून 2022 का एग्ज़ाम दिया था और अगर आपका किसी भी कोर्स का रिजल्ट नहीं आया है, डिक्लेयर नहीं हुआ है, तो आप अगर उस सब्जेक्ट का Exam Form भरना चाहते हैं तो आप 25 नवंबर तक Exam Form भर सकते हैं, जिसके लिए ना तो आपसे कोई एग्ज़ामिनेशन फ़ीस ली जाएगी और ना कोई लेट फ़ीस ली जाएगी। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो Exam Form की लास्ट डेट थी वो 15 नवंबर थी विदाउट लेट फ़ीस। इसके बाद 16 नवंबर से लेके 25 नवंबर तक आपका ग्यारह सौ रुपये लेट फ़ाइन लगना था आपके किसी भी कोर्स के लिए, अगर आप 16 नवंबर से 25 नवंबर तक Exam Form भरते हैं। ऐसे में बहुत सारे Students का कहना था कि हमारे बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसका रिजल्ट अभी नहीं आया है, तो अगर हम उसका Exam Form भरेंगे तो हमें ग्यारह सौ रुपये लेट फ़ाइन देना होगा। इसलिए IGNOU ने ये नोटिस जारी किया है कि आपको ग्यारह सौ रुपये लेट फ़ाइन नहीं भरना है, ना तो ग्यारह सौ रुपये लेट फ़ाइन भरना है और ना ही आपको यहाँ पर Exam Fees देनी है। क्योंकि अगर आपको लगता है कि आपकी इसमें बैक आ सकती है पर बाद में बैक ना आए और आप उस सब्जेक्ट में पास हो जाएं तो इससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी और आपकी Exam Fees वेस्ट हो जाएगी। मान लीजिए आपका कोई पेपर है, उसका रिजल्ट अभी नहीं आया है और आप उसका Exam Form भरते हैं और Exam Form की फ़ीस दो सौ रुपये है और इसके साथ साथ Exam Form की लास्ट डेट जा चुकी है, अब ग्यारह सौ रुपये लेट फ़ाइन के साथ Exam Form भरा जा रहा है, यानी कि दो सौ रुपये आपकी Exam Fees और ग्यारह सौ रुपये आपकी लेट फ़ीस, टोटल तेरह सौ रुपये उस सब्जेक्ट के लिए आपको भरने होंगे। इसके बाद उस सब्जेक्ट का रिजल्ट आपका नहीं आया इसलिए आपने वो सब्जेक्ट भरा, आपको ऐसा लगता है कि उसमें बैक आ सकती है, पर जब आपका रिजल्ट आता है उस सब्जेक्ट का, उसमें आप पास हो जाते हैं। तो इस केस में क्या होगा कि आपके तेरह सौ रुपये जो हैं वो वेस्ट हो जाएंगे। इसलिए IGNOU ने आप सभी के लिए यहाँ पर ये नोटिस जारी किया है कि अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट का रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है तो आप उस सब्जेक्ट का Exam Form भर सकते हैं और इसके लिए ना तो आपको एग्जामिनेशन फ़ीस देनी है दो सौ रुपये और ना ही आपको जो लेट फ़ाइन होता है ग्यारह सौ रुपये वो देना है। आपको दोनों ही चीज़ें नहीं देनी है यहाँ पर और आप उसका Exam Form भर सकते हैं। और इस, और इसके बाद अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको पेपर देने नहीं जाना है और अगर आप पास नहीं होते हैं सिंपली आपको क्या करना है, वो एग्ज़ाम देने जाना है जिसमें आपकी बैक आ गई है। तो यहाँ पर साफ-साफ बताया गया है, तो यही चीज़ आपको करनी है। आपके पास ये सुनहरा मौका है पच्चीस नवंबर तक। आप पच्चीस नवंबर तक अगर आपकी आप पच्चीस नवंबर तक अगर आपका अभी भी कोई सब्जेक्ट ऐसा है जिसका रिजल्ट नहीं आया है तो आप उसका Exam Form भर दें। इसके लिए ना तो आपको कोई चार्ज देना है एक्स्ट्रा, ना ही आपको कोई Exam Fees देनी है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है कि Exam Form से रिलेटेड हमें ये करना है या ये करना है, तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।